तो फ्रेंड्स ये देखिए चंद्रकला मिठाई, जिसमें मैंने ना तो खोया यूज़ किया है, ना ही मैंने इसमें कोई सूजी यूज़ की है, फिर भी ये चंद्रकला मिठाई उससे भी ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस बनकर तैयार हुई है। तो चलिए हम बनाते हैं ये चंद्रकला। तो इसके लिए मैंने सबसे पहले यहाँ पर 100 ग्राम काजू और 100 ग्राम बादाम ले ली है और इसको मैं सबसे पहले इस ग्राइंडर में ले लेती हूँ और इसको मैं अच्छे से पीस लूँगी और इसका मैं एक पाउडर बना लूँगी। पाउडर हमें बहुत ज़्यादा फाइन पाउडर नहीं बनाना है, इसको हमें थोड़ा सा दरदरा ही रखना है। तो ये देखिए आप देख सकते हैं ये पाउडर बनकर रेडी हो गया है। इस पाउडर को मैं एक प्लेट में निकाल लेती हूँ और अब इसमें डालूँगी मैं पाउडर शुगर, यानी कि पिसी हुई चीनी। ये मैं चार चम्मच इसमें ले रही हूँ क्योंकि ये स्वीट्स है, थोड़ा सा मीठा ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो चार चम्मच मैंने इसमें चीनी ले ली है। एक चम्मच मैं इसमें इलायची पाउडर डाल रही हूँ और अब ले लेती हूँ मैं कुछ किशमिश। और अब मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ मिल्क मेड। मिल्क मेड डालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि हम इसमें खोया यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो मिल्क मेड से इसमें एक अच्छी सी बाइंडिंग आ जाएगी। तो चार चम्मच मैं इसमें मिल्क मेड ले रही हूँ। यदि आप मिल्क मेड नहीं ले रहे हैं तो आप दूध भी ले सकते हैं, बट मिल्क मेड से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो अब मैं इसे मिक्स कर लेती हूँ अच्छे से। और इसमें मैं अब एक और चीज़ यूज़ कर रही हूँ जो है डेसिकेटेड कोकोनट। तो ये भी मैं यहाँ पर आधे कप के करीब यूज़ कर रही हूँ और इसको भी मैं इसमें मिक्स कर लेती हूँ। और अब इन सभी चीज़ों को मैं अच्छे से मिला लेती हूँ अपने हाथों से और रख देती हूँ इसे अब मैं साइड में। और अब बना लेते हैं हम चाशनी। तो यहाँ पर मैंने एक कप शुगर ली है, चीनी ली हुई है और इसमें डाल रही हूँ मैं आधे कप पानी। और अब मैं इसे रख देती हूँ गैस पर लो फ्लेम पर। तो यहाँ पर शुगर मेल्ट होने लगी है। अब मैं इसमें डाल देती हूँ कुछ छोटी इलायची या हरी इलायची, जो कि मैं ऐसे ही साबुत ही डाल रही हूँ, थोड़ा सा इसको क्रश करके हाथों से। आप चाहें तो ये डाल सकते हैं, वरना ये ऑप्शनल है। और ये चाशनी बनकर एकदम रेडी हो गई है। तो इसे अब मैं चेक कर लेती हूँ दोनों उंगलियों के बीच में। तो इस तरह से ये चिपचिपी सी हो गई है। तो ये रेडी हो गई है। तो इसे मैं साइड में रख देती हूँ और अब बना लेते हैं हम इसका आटा। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक कप मैदा, यानी कि ये 200 ग्राम मैदा है। और इसमें मैं डाल लेती हूँ टू टेबल स्पून वेजिटेबल ऑयल। तो अब मैं इस ऑयल को इस मैदे के साथ बहुत अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो इस तरह से मैं अपनी हथेलियों से इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। तो यहाँ पर ये अच्छे से मिक्स हो गया है, इस तरह से इसके बनने लगे हैं। तो अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी करके इसका एक सॉफ्ट डो बना लूँगी। तो अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा ही पानी डालना है, मैं एकदम से पानी नहीं डालना है, नहीं तो ये डो थोड़ा सा गीला हो सकता है। तो इसलिए थोड़ा थोड़ा ही पानी डालिए इसमें। तो ये आटा लग चुका है, तो इसे मैं साइड में रख देती हूँ। और अब मैं थोड़ी सी मैदा की इस तरह से एक स्लरी बना लेती हूँ, एक बैटर बना लेती हूँ थोड़ा सा, बिल्कुल एक चम्मच मैंने इसमें मैदा ले ली है और टू स्पून यानी कि टू टेबल स्पून मैंने इसमें पानी डाल दिया है। उसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी।
तो अब मैं इसे रख देती हूँ साइड में और अब बना लेते हैं हम अपनी चंद्रकला। तो यहाँ पर मैं आटे को थोड़ा सा और इस तरह से मिक्स कर लेती हूँ, जिससे कि आपस में बहुत अच्छे से मिल जाए। और अब मैं इसको दो पोर्शंस में डिवाइड कर लूँगी और इसको इस तरह से रोल करते हुए इसको कम से कम सात आठ पोर्शंस में डिवाइड कर लूँगी, यानी कि हमें छोटी छोटी लोइयाँ बना लेनी है इसकी। तो लोइयाँ यदि एक सी होंगी तो चंद्रकला देखने में बहुत अच्छी लगती है। तो आप चाहें तो चाकू से भी कट करके बना सकते हैं इसको। तो ये सारी बनकर तैयार हो गई हैं। अब हम इन सभी को बेल लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक लोई ले ली है, इसको मैं इस तरह से बेल लेती हूँ। बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है मैं इसे। तो यहाँ पर ये बनकर तैयार हो चुकी है। इसी तरह से मैं दूसरा भी बेल लेती हूँ। और अब जो हमने अपना जो मसाला बनाया हुआ था, जो मिक्सचर बनाया हुआ था ड्राई फ्रूट्स का, वो हम इसमें फिल करेंगे। उसको हमें इसमें भरना है। तो यहाँ पर मैं एक चम्मच यहाँ पर ये मिक्सचर ले लेती हूँ इसके सेंटर में और इसके ऊपर मैं अपनी सेकंड पूरी जो है वो रख देती हूँ। और ये जो स्लरी हमने बनाई हुई थी इसको आप ज़रूर लगाइए बीच में, इससे ये बहुत अच्छे से चिपक जाती है। इसमें बिल्कुल भी इसमें से टूटने के या इसके बाहर निकलने के मसाले के बिल्कुल चांसेस नहीं होते हैं। तो ये मैदे की स्लरी हमको यहाँ पर यूज़ करनी है और इसको हाथों से प्रेस करते हुए अच्छे से एकदम इसको आप बंद कर लीजिए। अब आप चाहें तो यहाँ पर फोक से डिज़ाइन बना सकते हैं या फिर इस तरह से हाथ से बना सकते हैं। तो मुझे हाथ का बना हुआ डिज़ाइन इसमें ज़्यादा पसंद आता है तो मैं इस तरह से बना लेती हूँ। तो इसको थोड़ा सा स्ट्रेच करते जाइए और इस तरह से फोल्ड करते जाइए। तो ये बहुत अच्छा सा डिज़ाइन बन जाता है इसमें, एकदम मार्केट जैसा डिज़ाइन बनकर आता है ये। तो ये एक बन चुकी है चंद्रकला। तो इसे मैं कपड़े पर रख देती हूँ और अब हम इस तरह से सारी जो अपनी स्वीट्स है इनको रेडी कर लेते हैं। और यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई में रख दिया है वेजिटेबल ऑयल गर्म होने के लिए, बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अब हम इन्हें डीप फ्राई कर लेते हैं। तो ऑयल आप थोड़ा ज़्यादा ही लीजिए जिससे कि ये बहुत अच्छे से फ्राई हो पाए। तो इनको हमें गोल्डन फ्राई करना है, बहुत अच्छा फ्राई करना है क्योंकि हम इन्हें चाशनी में डिप करेंगे। तो अब यहाँ पर मैं इनको टर्न कर देती हूँ, एक साइड से अच्छे से सिक चुकी हैं। आपको शायद कैमरे में इनका कलर उतना ज़्यादा नहीं नज़र आ रहा है, बट ये बहुत अच्छे से एकदम गोल्डन कलर की हो चुकी हैं। तो इनको मैं दूसरे साइड से भी अच्छे से सेक लूँगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत अच्छी गोल्डन हमारी चंद्रकला स्वीट्स बन चुकी हैं। तो इनको मैं निकाल लेती हूँ, बहुत अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। और अब मैं इन सभी को डालूँगी शुगर सिरप में। तो ये सिरप भी बनकर एकदम रेडी हो गया है। अभी ये थोड़ा सा गर्म है और हमें इसे गर्म में ही डालना है। तो इस तरह से मैं इसे डाल दूँगी। एक मिनट के लिए मैं इसमें रहने दूँगी। इसके बाद हम इसे निकाल लेंगे जिससे कि अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले सिरप को, चाशनी को।
तो एक मिनट के बाद अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी चंद्रकला गुजिया बनकर एकदम तैयार हो चुकी है। बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही टेस्टी बनी है ये। I am sure कि आपको भी ये बहुत ज़्यादा पसंद आएंगी। तो इस बार आप ये ड्राई फ्रूट्स वाली गुजिया या चंद्रकला गुजिया ज़रूर बनाकर देखिए, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगी। तो आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइए। और यदि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए।